जय बजरंग बली की दोस्तों दोस्तों अगर आप हनुमान जी के सच्चे भक्त हैं हनुमान जी में आपका विश्वास है तो दोस्तों यकीन मानिए ये वीडियो आप ही के लिए है नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको बहुती चवरदस जानतारी देने वाले हैं रोड़पती भी हो जाय का करोड़पती बस ऐसे एक बार जप लें ये गुप्ठ हनुमान मंत्र दोस्तो यदि आप हनुमान जी के सचे भक्त हैं और हनुमान जी को दिल से मानते हैं उनमें अटूर सरदा है तो ये वीडियो आपके लिए बेहदी खास है जोकि आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपकी हर परिशानियां खर्तम होने वाली हैं क्योंकि आज हम आपको हनुमान जी की ऐसी चमतकारी चौपाई के बादे में बताने जा रहे हैं जिसे जपना तो दूर जिदि सिर्फ एक बार सुन भी लिया तो चाहें परिशानी कितनी भी बड़ी हो करजा कितना भी हो आपको क्रोणपती बनने से कोई नहीं रोग पाएगा आपका बुरा समय जो कि आपका सबसे बड़ा दुश्मन है वह आपका प्रिये मित्र बन जाएगा यानि कि हर प्रिश्टिती आप ही के अनुकूल हो जाएगी दोस्तों इन चौपईयों के बारे में मानेता है कि स्वेम भगवान राम ने सकतिशाली पंडित रावन का वद करने से पहले खुद इन चौपईयों का जब किया था जिसके प्रभाव से इतना बड़ा ज्यानी पंडित रावन जो की महास्रक्तिशाली था वो भी भगवान स्री राम का कुछ नहीं कर पाय था एक मानेता ये भी है कि इन चौपायों के जाब करने से चाहें आपका कितना बड़ा दुश्मन ही क्यों ना हो वे भी आपके सामने खुटने टेक देता है दोस्तो चाहें परेशानी धन सम्बंदी हो प्रेम विवा सम्बंदी हो या दुश्मन से सम्बंदित हो इस चौपाय के यानि की अनुमान जी के इस गुप्त मंतर के जाब से परेशानी पल भर में ही दूर हो जाती है दोस्तो दुश्मनी एक ऐसी चीज है जिसकी वज़य से व्यक्ति बहुत सारे परेशानियों का सामना करता है दुश्मनी के कारण व्यक्ति को हर समय भय आशुरक्षा और परेशानी का सामना करना पड़ता है जिसकी वज़े से मनुष्य अपने काम को ठीक तरह से नहीं कर पाता है। इसके अलावा दोस्तों, यदि इंसान के जीवन में कंगाली घल कर ले, तो वे व्यक्ति कभी भी परिशानियों से मुक्त नहीं होता। वो एक बार करजा लेता है, तो फिर हमेसा करजा लेता ही चला जाता है, करजे के बोज के निचे दव जाता है। या बड़े से बड़ा करजा हो आपके सामने हर परेशाने कुठने टेक देगी। दोस्तो हनुमान जी आज भी अजर अमर है और आज भी अपने भक्तों की किसी ना किसी रूप में रक्षा करते हैं क्योंकि स्वयम भगवान राम और माता सीता ने उन्हें अमरता का वर्दान दिया था। हनुमान जी कल्यूग में एक ऐसे भगवान है जो अपने भक्तों की थोड़ी सी पूजा पार से खोश होकर उनकी हर परेशानियां दूर कर देते हैं और उनकी सारी परेशानियां खुद स्वयम हर लेते हैं। दोस्तों कोई भी संकट अपने वक्तों पर आने नहीं देते। ऐसी मानता है कि जब व्यक्ति किशिना किशी संकट में घिर जाए और बड़ी सामने हो और वह कोई निकलने का रास्ता ना ढूंड पाए तो ऐसे मे अगर व्यक्ति सच्चे मंद से हनुमान जी को याद भी कर लें तो हनुमान जी किशिना किशी रोप में उसे आकर के उस परिशाने से बचा लेते हैं। और अपने भक्त की हर परिशानिया पलभर में ही दूर करते हैं और अपने भक्तों की रक्षा करते हैं। दोस्तों तो दोस्तो इसे जाब करने के लिए किसी भी हनुमान मंदिर में जाए जाना संबब नहीं तो घर में बैटकर ही हनुमान जी के चित्र पर यानि कि उनकी प्रतिमा के सामने बैठकर हनुमान जी को सुद्य देशी की मिलाकर सिंदूर लगाए और गुलाब यू फूलों का हार भी उन्हें पैनाए साथ ही साथ मेठे पान का भोग भी अवश्य लगाए और सर्सों के तेल का तीपक प्रजुलित करने के बाद आपको इस चोपाई का यानि कि इस महागुप्त मंतर का आपको जाब करना है दोस्तों वैगुफ्त मंतर एक बार फिर आपको बता देते हैं वैगुफ्त मंतर बढ़े मन करम वचन ध्यान जो लावे दोस्तों यदि आप इस चोपाई का चाब परतिते ना कर सके तो आप इस चोपाई का चाब मंगल वा वे सनिवार को अवश्य करें दोस्तों इस मंतर में इतनी शक्ति है कि किसी प्रकार की उपरी बाधा आधी को दूर करता है वे कुण्डली में उत्पन हुए समस्त दोस अशूब ग्रय और दोसों का केवल इस गुप्त मंत्र के जाब से ही अंत हो जाता है उनका प्रभाव समाप्त हो जाता है साथ ही आपके कितने भी भहेंकर से भहेंकर दुश्मन तो ना हो आपके सामने गुरुपने देख देगा इसक किसी भी प्रकार के विवासमदी प्रिशानी हो ग्रे कलेश हो सास वह में ना बनती हो पिता कुत्र में ना बनती हो अधिक किसी भी प्रकार की प्रिशानी हो सभी प्रिशानिया इस महामंत्र के जब करने से आप पे सामने गुठने टिक देती हैं और आपको किसी में प्रका में आवशे लिखें जय बजरंग बली